हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करती हूँ total tips by Vanshika में। फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने रूखे सूखे बेजान बालों से परेशान हैं, बालों की ग्रोथ रुक गई है, तो आप भी एक बार मेरा कहना मानकर इस घरेलू नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल करें। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ नीम की पत्ती लेनी है। नीम की पत्ती में विटामिन ई, विटामिन सी की मात्रा और ओलिक एसिड जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे साबित होते हैं। इसे बनाने के लिए आपको किसी बर्तन में एक कप की बराबर पानी लेना है और फिर उसे बॉईल होने के लिए गैस पर रख देना है। पानी में उबाल आ जाने पर आपको नीम की पत्तियों को पानी में डाल देना है। नीम की पत्तियों को पानी में डालने के बाद पानी अच्छे से बॉईल हो जाए और पानी का कलर ग्रीन ग्रीन हो जाने पर गैस को बंद कर देना है। इस रेमेडी को फ्रेंड्स आप बहुत ही कम समय में और बिना खर्चे के इसको बना सकते हो। और वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को एंड तक पूरा देखना है। नीम के पत्ते के पानी को ठंडा करने के बाद इसे छलनी से छान लेना है। इस पानी से आपके बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगी, बालों का झड़ना टूटना ख़त्म हो जाएगा और आपके स्कैल्प में खुजली और डैंड्रफ जैसी परेशानियों से भी आपको छुटकारा मिलेगा। इस नीम के पत्ते के पानी में आपको यहाँ पर एक शैम्पू ऐड करना है। मैंने यहाँ क्लीन प्लस का एक शैम्पू लिया है और इसे इस पानी में ऐड किया है। इस ऐड करने के बाद आपको इसे अच्छे से चम्मच से मिक्स करना है। जब तक मिक्स करना है जब तक कि पानी और शैम्पू अच्छे से मिक्स ना हो जाए। मिक्स होने पर आपको इस रेमेडी को हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाना है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। मैं आपको फिर भी कहूँगी इसका यूज़ आप ज़रूर करें और इस इसे हफ्ते में दो बार ही नहीं बल्कि 10 से 15 बार तो आपको इसका यूज़ करना ही है। इसका, इसको अपने हेयर में अप्लाई करने के बाद हल्के हाथ से मसाज करें और फिर अपने हेयर को वॉश कर लें। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को like और subscribe करें। Thank you, bye.